असलाम अलेकुम मैं तजमुल सर इस वीडियो में हम exercise 6.3 का question number 9 solve करेंगे ये question आप से क्या रहा है कि आपने एक सबसे छोटा square number निकालना है जिसको 4, 9 और 10 divide कर सके ठीक है इस question को solve करने के लिए हमने 2 steps को follow करना है पहले step में हमने 4, 9 और 10 का LCM निकालना है और दूसरे step में हमने square number को डोड़ना है चलिए हम इस question को ऐसे solve करेंगे सबसे पहले हमने 4, 9 और 10 का LCM निकालना है लीजिए 4 को, 4 को हम लिख सकते है 2 into 2 यानि 4 के जो factors है that is 2 into 2 is equal to 2 square इसी तरह फिर हम लेंगे digit 9 को 9 किसके बराबर होता है 3 into 3 is are that is 3 square और 10 को हम लिख सकते है 2 into 5 is are 10 ठीक है अगर आप देखोगे जो factors आ रहे हैं वो आ रहे है 2, 3 और 5 में ठीक है जो पहला case है उसमें हमें आ रहा है 2 square अब कौन से factors missing है 3 और 5 हम 3 और 5 के बाले लिख सकते हैं 3 raised to power 0 into 5 raised to power 0 इससे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला क्योंकि यह term 1 बनेगी that is 2 raised power 2 into 1's are 2 raised power 2 that is 4 ठीक है इसी तरह 3 into 3 is equal to 3 square missing कौन से factors है 2 और 5 लिखे 2 और 5 के बाले 2 raised to power 0 into 5 raised to power 0 इसी तरह digit 10 के जो factors है वो है 2 into 5 ठीक है अब देखिए यहाँ पे 2 factors आ रहे हमारे पास 2 और 5 लेकिन missing कौन सा factor है इसमें वो है 3 लिखे 2 raised to power 1 that is 2 3 raised to power 0 क्योंकि 3 missing है इसमें सो मैं लिख सकता हूँ 3 raised to power 0 into 5 raised to power 1 that is 5 LCM के लिए आपने क्या करना होता है आपने common factors के highest powers को लेना होता है फिर उनको multiply करना होता है चलिए देखते हम LCM कैसे निकालते है सबसे पहले आपको लेना है factor 2 इसमें भी 2 आ रहा है इसमें भी 2 आ रहा है और इसमें भी 2 आ रहा है अब आपने देखना है कि highest power कौन साइस में यहाँ पे 2 आ रहा है यहाँ पे 0 आ रहा है यहाँ पे 1 आ रहा है highest power कौन साइ 2 that is 2 raised to power 2 फिर आते हैं हम factor 3 पे यहाँ पे इसका power है 0, यहाँ पे 2 है और यहाँ पे 0 है highest power कौन सा है 2, that is 3 square, ठीक है फिर आते हैं हम factor 5 पे, यहाँ पे 5 का जो power है वो है 0 यहाँ पे भी 0 है लेकिन यहाँ पे 1 है हमें कौन सा factor लेना है जिसका power highest होगा, ठीक है ज्यादा होगा, वो है 1 यहाँ पे, so लीजे 5 raised to power 1 कीजे इनको multiplication, वो आपका आएगा 2 raised to power 2 is equal to 4 3 square आएगा 9, into 5 raised to power 1, आएगा 5 4 nines are 36, into 5 वो आपका आएगा 180, ठीक है so LC हम आपका क्या आ रहा है, 180, अब आपको क्या करना है अब आपको देख, अब आपको दूसरे step में एक perfect square number ढूणना है क्या करोगे, इसकी prime factorization जब आप prime factorization करोगे, 180 की जो factors आपको आ रहे हैं, वो आ रहे है 2 into 2, 3 into 3, into 5 अगर आप देखोगे, 2 एक peer बना रहे है, 3 भी एक peer बना रहे है तो आप क्या करोगे, आप 180 को क्या multiply करोगे, ताकि ये एक perfect square बने 5, यहाँ से भी 5 multiply करोगे, क्यों, क्योंकि जब आप 5 यहाँ से multiply करोगे तो 5 भी एक peer बना आएगा, ठीक है और यहाँ से भी 5, जब आप multiply करोगे तो जो number आपको मिलेगा, मैं आपको यहाँ से बताऊंगा जो number हमें मिलेगा, that is 180 into 5, 2 into 2, एक peer, 3 into 3, दूसरी peer और 5 into 5, तीसरी peer, ठीक है वो आपका आएगा, 180 into 5, that is 900 बाकि ये तीनों आपके peers बनाएंगे so, जो required square number है, smallest square number जिसको 4, 9 और 10, divide करेगा, वो है 900 इसी तरह question 10 है, आपका बिल्कुल यही method आपने यही procedure आपने follow करना है, बाकि same है, ठीक है ये आपका हो गया question number 9